नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news। मैं काशिफ अली एक बार फिर हाजिर हूं आपके सामने। जिस तरीके से मुख्यमंत्री बनते ही कमलनाथ का विवादित बयान सामने आया है, उन्होंने जिस तरीके से कहा है कि यूपी-बिहार के लोग मध्य प्रदेश के लोगों की वजह रोज़गार नहीं मिल पाता है यूपी-बिहार के लोगों की वजह से। यानी साफ तौर पर कहा जा सकता है कि वो आ, बिल्कुल राज ठाकरे और बाल ठाकरे वाली नीति पर आमादा हो चुके हैं। जिस तरीके से हमने देखा कि मुंबई में किस तरीके से वहाँ से और गुजरात में हमने देखा कि गुजरात में भी बिहार और यूपी वालों को काफ़ी भगाया गया, वहाँ उनके साथ मारपीट की घटनाएं सामने आई। लेकिन सवाल यहाँ पर ये खड़ा होता है कि आखिर यूपी और बिहार वालों से इतनी नफरत क्यों? आखिर यूपी और बिहार वाले क्या इस देश के नागरिक नहीं हैं? क्या इस देश के नागरिक न होने की वजह, क्या नागरिक नहीं है क्या इस वजह, आखिर ये इतना भेदभाव क्यों? ये सवाल उठ रहा है, आखिर ये सवाल खड़ा हो रहा है। यानी साफ तौर पर कहा जा सकता है कि यूपी-बिहार वालों से नफरत की वजह आखिर क्या है। यहाँ पर जिस तरीके से गुजरात में हमने देखा कि वहाँ पर भी यूपी-बिहार वालों को मारकर भगाया गया, वहाँ पर प्रताड़ित किया गया, औरतों के साथ ज़्यादती की गई, बदसलूकी की गई, ऐसे ऐसे वीडियोज़ हम देख रहे थे। तो ऐसे में सवाल ये उठ रहा है कि आखिर अगर यूपी-बिहार वाले दूसरे राज्यों में काम कर रहे हैं तो आखिर उनके लिए जिम्मेदार कौन है? आखिर उनके लिए कौन जिम्मेदार है? उनके लिए रोज़गार नहीं है तो वो दूसरे राज्यों में जाने को मजबूर है। तो सवाल यहाँ पर ये नहीं है कि कौन सा राज्य क्या कह रहा है। बिल्कुल सही बात है कि आ, कोई भी मुख्यमंत्री को इस तरीके की बयानबाजी नहीं करनी चाहिए, जाहिर सी बात है। फिर अब, अब जिस तरीके से इस पर राजनीति शुरू हो गई है, यूपी के मंत्री कह रहे हैं, जो, जो यूपी के उप मुख्यमंत्री कह रहे हैं कि भाई यूपी वालों को हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं है, तो भैया फिर यूपी वाले जो हैं वो और राज्यों में क्या कर रहे हैं? तो सवाल यहाँ पर ये खड़ा हो रहा है कि आखिर ये सारी नौबत आ क्यों रही है। अभी हमने देखा कि किस तरीके से महाराष्ट्र में सारी हरकतें होती रहती हैं, मुंबई में खासकर हमने देखा कि यूपी-बिहार वालों को किस तरीके से ट्रीट किया जाता है, किस तरीके से उन लोगों के साथ बदसलूकी की जाती है। जो लोग रेहड़ियाँ लगाते हैं, जो लोग आ, ऑटो चलाते हैं, रिक्शा चलाते हैं, उनके साथ किस तरीके से बदसलूकी होती है, किस तरीके से वहाँ पर लोग उनके साथ ज़बान का इस्तेमाल करते हैं, किस तरीके से उनके भाषा का इस्तेमाल करते हैं, वो हर एक आदमी जानता है इस चीज़ को। तो वहीं मुंबई से अब वो निकल कर गए गुजरात में। गुजरात में भी ये कहा गया कि जो वहाँ पर फैक्ट्रियाँ हैं, ख़ास करके सूरत में जो कपड़ों की फैक्ट्रियाँ हैं, वहाँ पर भी बिहार यूपी वालों का कब्ज़ा है। और फिर अब इसके बाद मध्य प्रदेश में भी ये बात सामने निकल कर आ रही है। कांग्रेस के मुख्यमंत्री कमलनाथ कह रहे हैं कि भाई मध्य प्रदेश के लोग अब जो नए रोज़गार लगेंगे उसमें सत्तर से अस्सी परसेंट लोगों को मध्य प्रदेश के लोगों को रोज़गार देना होगा, तभी बाकी लोगों को रोज़गार मिलेगा। तो यानी सवाल यहाँ पर ये खड़ा हो रहा है कि आखिर इसके पीछे की मंशा है क्या? आखिर इसके पीछे की जो सरकारें जो सोच बना रही हैं, जो इस तरीके का आ, कर रही हैं, आखिर इनके पीछे का मकसद क्या है? जिस तरीके से हमें समझना होगा कि जिस तरीके से लोग ये कह रहे हैं सबका साथ सबका विकास, सबकी सब सबको साथ लेके चलना है, तो सबका साथ सबका विकास कहाँ हो रहा है? देखिए, इसके लिए बार बार हम यही कहते हैं कि इसके लिए सिर्फ कांग्रेस पार्टी बल्कि bjp नहीं, सिर्फ कांग्रेस पार्टी भी जिम्मेदार है। इसके लिए ये दोनों पार्टियां ही जिम्मेदार हैं कि आखिर ऐसे हालात बने क्यों हैं, आखिर ऐसे हालात पैदा क्यों हुए कि लोग बिहार में रहने को नहीं रह पा रहे हैं, लोग यूपी में नहीं रह पा रहे हैं। आखिर सरकारें तो वहाँ की जिम्मेदार हैं, जिन लोगों ने शासन किया है उन राज्यों में वो लोग जिम्मेदार हैं। तो यहाँ पर ये सवाल उठ रहा है कि भाई आप जो हैं वो इस चीज़ को समझ क्यों नहीं रहे हैं? आप आप इस चीज़ की जो लोग इस चीज़ के लिए ज़िम्मेदार हैं उनको ऊपर कार्रवाई कीजिए। और ख़ास करके अगर जिस तरीके से हम कह रहे हैं कि <coughs> यूपी बिहार वालों को आप निकाल रहे हैं, तो आखिर क्या वो देश के नागरिक नहीं है? क्या वो मेहनत करके कमाने का हक उनको नहीं है? अगर वो यूपी से बिहार से ताल्लुक़ रखते हैं तो इसका मतलब ये है कि वो आ, कमाने में अच्छा नहीं कमा सकते या अच्छी मेहनत नहीं कर सकते। तो सारी चीज़ें हैं जिसको लेकर सरकारों को विचार करना चाहिए और इस पर थोड़ा सा सोचना चाहिए, क्योंकि जाहिर सी बात है कि आप बहुत दिन तक सिर्फ, क्योंकि इससे एक चीज़ का ख़तरा और बढ़ जाता है कि इससे ये ख़तरा बढ़ जाता है कि कहीं आप आपके ऊपर देश में जो है वो वो निकल कर ना आ जाए, हम कह सकते हैं कि सिविल वॉर की तरफ ना बढ़ जाए कहीं देश, कहीं देश में कुछ ऐसे हाथ ऐसे तस्वीर ना पेश हो जाए जिससे कोई सोच भी नहीं सकता। तो सवाल यहाँ पर ये खड़ा होता है कि यूपी बिहार वालों से आखिर इतनी नफ़रत क्यों? आखिर ये महाराष्ट्र, गुजरात और मध्य प्रदेश वाले इतनी नफ़रत क्यों करते हैं? हमने देखा है, हम हमने हम कई बार इस चीज़ से देखा है कि कई लोग जो प्रदेश में लोग होते हैं वो इस चीज़ को कहते हैं कि भाई जो है वो आप यूपी से हैं, आप बिहार से हैं। आ, ये बात सच है कि थोड़ा सा लोग ज़्यादा आ गए हैं और थोड़ा सा आ, कामों पे ज़्यादा रहता है। दिल्ली की अगर हम बात करें तो दिल्ली में भी यूपी बिहार वाले काफ़ी संख्या में हैं और यहाँ पर भी कई बार एक दो मंत्रियों के बयान सामने आए हैं कि भाई दिल्ली भी दिल्ली में वजह जो है वो यूपी बिहार वालों की वजह से है। लेकिन आज एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर देता हूँ कि बहुत साफ़ सुथरी बात है कि देश में अगर कोई भी राज्य हो, अगर वहाँ यूपी बिहार वाले नहीं रहेंगे तो फिर वहाँ काम करने का आप तरीक़ा देख सकते हैं। ये बात सच है क्योंकि जितनी मेहनत और लगन, हालांकि सारे देश के जो लोग हैं वो बहुत ज़्यादा मेहनत और लगन से काम करते हैं, लेकिन जो यूपी और बिहार वालों का डेडिकेशन है वो देखने लायक होता है। क्योंकि जाहिर सी बात है कि जो यूपी बिहार के लोग होते हैं वो उन्हें काम करने के अंदर एक जज्बा होता है, उनके अंदर एक जोश होता है, एक जुनून होता है और यही वजह है कि उनको आ, काम के प्रति आ, जो है वो लगाव होता है। और यही वजह होती है कि आज हम देखेंगे ट्रेनों के बारे में कहा जाता है, लोग अमूमन इस तरीके के कमेंट करते हुए नज़र आते हैं कि भाई ट्रेनों में हर वक्त बिहार के लोग ज़्यादातर रहते हैं, ज़्यादातर बिहार के रूट की ट्रेनें चलती हैं और भरी हुई चलती हैं, तो आखिर ये लोग जाते कहाँ हैं, आखिर ये अपने राज्य में क्यों नहीं रहते। अमूमन हमने लोगों से बात करते सुना है इस बारे में कि वो लोग अपने अपने राज्य में क्यों नहीं रहते, वहाँ रहकर क्यों अपने राज्य को तरक्की नहीं दिलाते, क्यों वहाँ पर सेटअप नहीं कर लगाते, क्यों वहाँ पर बड़े अच्छे छोटे छोटे काम नहीं करते जो बड़े बड़े, क्योंकि हमने भी थोड़ा सा बिहार यूपी वालों के साथ थोड़ा सा ये दिक्कत भी है कि जब वो अपने राज्य छोड़ देते हैं तो फिर अपने राज्य वापस नहीं जाते हैं। और यही वजह होती है कि वहाँ लोगों को जहन में आता है कि भाई आ, अब आप अब राज्य छोड़ दिया है, शहर छोड़ दिया है, तो भाई अब मान लीजिए कोई दिल्ली आके बस गया है तो वो दिल्ली आके बस गया है, तो भाई अगर आप ठीक है कुछ दिन के लिए आप आइए, आप पैसा कमाइए, मेहनत करिए, फिर उसके बाद अपने राज्य चले जाइए, ताकि अगर आप वहाँ पर रहकर कोई काम करेंगे तो हो सकता है कि आप जो काम करेंगे वो चार लोगों को आप रोज़गार दे दें। तो ये सारी तस्वीरें हैं जो एक कड़ी से दड़ी कर जुड़ी हुई है। लेकिन किसी के ऊपर कमेंट करना, किसी को ऊपर तंज करना, किसी को गलत बोलना, मुझे नहीं लगता कि ये कहीं तक भी सही है, क्योंकि जाहिर सी बात है कि हमारा संविधान कभी भी इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता कि हम कोई भी किसी नागरिक को उसके राज्य के नाम पर, उसके कास्ट के नाम पर, उसके ब्रीड के नाम पर और उसके कलर के नाम पर हम उसके साथ जो है वो ज़्यादती करें, क्योंकि ये हमारा संविधान इजाज़त नहीं देता।
हमारा संविधान ने सबको बराबर का हक दिया है, सबको अपने अपने मर्जी से कहीं घूमने का, आने का, कारोबार करने का, ये सब संवैधानिक हक मिला हुआ है। तो फिर आखिर में जाहिर सी बात है कि संवैधानिक हक है तो ये संवैधानिक चीज़ें हैं जिसको लेकर हमें थोड़ा सा सोचना चाहिए और थोड़ा सा इस पर विचार करना चाहिए ताकि हम एक बेहतर कल बना सके। हालांकि अब कांग्रेस और बिहार के लोग इस पर लगातार आ, कहते रहते हैं कि भाई आ, उनके साथ जिस तरीके से घटनाएं हमने गुजरात में देखी, काफ़ी बड़ी संख्या में गुजरात में बिहार के लोगों और यूपी वालों पर हमले हुए। हालांकि जब राम मंदिर का मामला था तो जब आ, हमने देखा कि राज ठाकरे जो थे वो यूपी खूब अच्छे से ताव भाव से अपनी राजनीति चमकाने आ गए थे। यानी जब अपनी राजनीति चमकानी होती है, जब आपको वोट लेना होता है मराठियों का, गुजरातियों का, तो आप बिहारी और यूपी वाला मसला उठा देते हैं। लेकिन जब आपको वोट नहीं लेना होता है, जब आपका चुनाव का कोई माहौल नहीं होता है, तो फिर आप जो हैं वो बातों में आ जाते हैं। तो सवाल यहाँ पर ये खड़ा हो रहा है कि राज्य सरकारों के पास कोई नीति नहीं है। राज्य सरकारों के पास खास करके इस पे कटघरे में बिहार सरकार भी खड़ी है और यूपी सरकार भी खड़ी है कि आखिर आप अपने राज्यों को कारोबार दीजिए, आप उनको जो है वो ज़मीन पर काम दीजिए तो कोई जाएगा ही नहीं। अपना राज्य छोड़ के, अपना शहर छोड़कर जाना किसको पसंद होता है। तो ये सारी चीज़ें हैं जिस पर थोड़ा सा विचार करना चाहिए सरकारों को। और देखिए सबसे बड़ी बात, इसमें तो कोई शक की बात नहीं है कि कोई किसी को भी अपना राज्य छोड़कर जाना पसंद नहीं होता है। अपना शहर छोड़कर जाना, दूसरे शहर में जाकर रहना, ये कहीं तक भी पसंद नहीं होता है। तो फिलहाल ये जिस तरीके की बयानबाजी आ रही है, इस पर आपकी क्या राय है, आप क्या सोचते हैं, आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और आज के प्रोग्राम में इतना ही, मैं फिर हाजिर हूँ नए प्रोग्राम के साथ। तब तक जुड़े रहिए और देखते रहिए SPN9news। नमस्कार।